बड़ी मशीन, कम्प्यूटर, रोड, बिल्डिंग, ब्रिज से लेकर एवी चार्जिंग स्टेशन तक का ब्लूप्रिंट डिजाइन एक ड्राफ्समेन बनाता है। अगर किस एक शेत्र के इंफरस्टख्शर डवलप्मेंट की सोचे हैं तो बिना ड्राफ्समेन के ये अधुरी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Draftsman के Roles और Career Options के बारे में कि आप Draftsman में ITI करने के बाद कहां पर अपना अच्छा Career बना सकते हैं तो बने रहे हैं इस वीडियो के अंतक हमारे साथ नमश्कार मैं कमल शर्मा आपका होस दोस्त और बड़ा भाई और आप देख रहे हैं शमिन शाला आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ ड्राफ्समेन के बारे में किया फिर ड्राफ्समेन के क्या-क्या रोज होते हैं और इसमें क्या-क्या केरियर के आप्शन्स हैं अगर हम बात करें ड्राफ्ट्समेन इंजीनियरिंग ड्राइंग में एक्सपर्ट होता है पर अलग-अलग इंजीनियरिंग फिल्ड के अकोर्डिंग ड्राफ्ट्समेन भी अलग-अलग हो सकते हैं सबसे पहले बात करते है civil draftsman की जो building, road, pull, band, अधी की drawing बनाने का काम करते हैं और इनकी सालाना salary एक लाग से दो लाग से थो को सकती है इसके बाद बाद आती है mechanical draftsman की जो machine और उसके parts की drawing बनाने का काम करते हैं इनकी सालाना सेलरी एक लाग से छे लाग तक हो सकती है इसी प्रिकार से इंजिनियरिंग ड्राफ्समेन होते हैं जो बिल्डिंग के मैप्स, डायग्राम और चार्ट बनाने का काम करते हैं इनकी सालाना सेलरी भी एक लाग से लेकर पाच छे लाग तक हो सकती है इसके अलावा आर्किटेक्शरल ड्राफ्समेन भी होते हैं जो आर्किटेक्ट बिल्डिंग कॉंट्रेक्टर्स और इंजीनियरों दुआरा उप्योग करने के लिए आर्किटेक्ट्स के डिजाइन से तकनीकी चित्र बनाते हैं इनकी सालाना सेलरी एक लाख से लेकर 30 लाख तक भी हो सकती है अब बात करते हैं ड्राफ्समेन का कोर्स करने के बाद मिलने वाली सरकारी नोकरियों के बारे में तो दोस्तो इसके लिए समय समय पर बहुत सारे सरकारी डिपार्टमेंट्स में खुब वेकेंसी आती रहती है इसके लिए एरोनोटिकल डेवलप्मेंट एजनसी बैंगलोर तमिलनाडू पब्लिक सर्विस कमिशन चेनाई केंटोनमेंट बोर्ड कानपूर आदी में अभी भी वेकेंसी निकली हुई है जिसके लिए आप आज ही अपलाई कर सकते हैं इसके अलावा हर साल अंडमान पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट इंडियन कोस्ट गार्ड केंटोनमेंट बोर्ड आदी बहुत सारी जगों पर बहुत सारी वेकेंसी निकलती रहती हैं जिनके लिए आप गूगल पर सर्च करके उनका नोटिफिकेशन पढ़के बड़ी ही आसानी से अपलाई कर सकते हैं अगर बाद ड्राफ्समेन को मिलने वाली प्राइवेट जोब्स की करें तो वैसे तो इसके लिए कहीं पर भी नोगरी की कमीन नहीं है लेकिन प्राइवेट सेक्टर में दिल्ली NCR में इसके लिए सबसे ज़्यादा और अच्छे ओप्शन्स उपलब्द हैं समय समय पर ड्राफ्समेन के लिए केरको सर्विस प्राइवेट लिमिटेड आर्किटेक्ट वर्किंग ग्रूप केडी ग्रूप्स एंजेन प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड रिम्स मैन पावर सोलूशन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड आधी धेर सारी कंपणियों में इसके लिए वेकैंसी आती ही रहती हैं जिसके लिए आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको आसानी से धेरो ओप्शन दिख जाएंगे फिर आप अपने अकोर्डिंग देखकर वेकैंसी में अप्लाई कर सकते हैं इसके बाद बात करते हैं विदेश में ड्राफ्समेन के केरियर के बारे में तो दोस्तों अगर आपके पास अपने related फिल्ड में एक से दो साल का अच्छा experience है तो आपको विदेश में दो से तीन लाख रुपे हर महीने salary मिल सकती है जो समय के साथ और भी बढ़ जाती है इसके अलावा दोस्तों अगर आप as a draftsman खुद का start-up शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी अच्छी company से कुछ समय तक job करके अच्छा experience ले लीजिए इसके बाद आप freelancing, work के तहद building, companies, roads आदिके construction का blueprint बना कर अच्छा पैसा कमा सकते हैं लेकिन इसके लिए आपके पास उन engineers से अच्छे contact होने चाहिए जो उस project में काम कर रहे हैं तो दोस्तो इस सब से आप समझ गए होंगे कि अगर एक बार आपने draftsman फिल्ड में अच्छे experience ले लिया तो उसके बार आपके पास नोगरी की कोई कमी नहीं होने वाली draftsman की job ढूणने के लिए आप सरकारी या private company की website के अलावा हमारे श्रमिन job portal को भी visit कर सकते हैं क्योंकि हम इस पर ITI engineering से related सभी jobs की vacancy post करते रहते हैं इसका link आपको नीचे description box में दिया हुआ है अगर आपको draftsman से related कोई और जानकारी चाहिए या फिर आपको इस बारे में कोई video है तो आप हमें comment section में बता सकते हैं जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना न भूले चैनल को subscribe जरूर करें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस के notification मिलते रहें आज के लिए बस इतना ही हम मिलेंगे अगले अपिसोड में देखते रहें शमिन शाला नमस्कार शमिन जोब एफपर आप जैसे लाखोई हुआ जोब पा रहे हैं आज ही शमिन जोब एफपर जाएं और अपलाई करें अपनी पसंद दीदा जोब के लिए बिलकुल फ्री में